हेलो दोस्तों, LEARN ADVANCE चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों एक और बहुत ही यूज़फुल वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ। दोस्तों आज आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा किस तरह से आपको LEN function यूज़ करना है दोस्तों, ठीक है। LEN function बहुत ही यूज़फुल होता है और बहुत सारे लोग को पता ही होगा, लेकिन जो बिगिनर्स हैं, जो excel सीखना चाहते हैं, उनके लिए वीडियो देखना बहुत ही ज़रूरी है। तो एंड तक ज़रूर देखिए दोस्तों। नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आपके स्क्रीन के ऊपर मैंने यहाँ पर सिर्फ तीन एग्जाम्पल रखा हुआ है। मान लीजिए अगर आप कहीं इंटरव्यू के लिए जा रहे हो या फिर किसी भी तरह का डेटा प्रिपेयरिंग में अगर आपको इस तरह के numbers या फिर टेक्स्ट में आपको जानना है इसका number of characters कितना है, आपको जानने के लिए आपको LEN function बहुत ही यूज़ होगा दोस्तों, ठीक है। इसका लेंथ जानने के लिए आपको करना क्या है, बहुत ही सिंपल है, is equal to लेना है, LEN ओपन ब्रैकेट, इसको सेलेक्ट करना है दोस्तों, ब्रैकेट क्लोज करना है और एंटर करना है दोस्तों। आपको पता चल जाएगा कि जो भी number है या फिर कोई भी टेक्स्ट है उसका लेंथ कितना है, आपको इस function से पता चल जाएगा दोस्तों, ठीक है। इसको कॉपी करेंगे, नीचे तक पेस्ट करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर ए बी सी डी से मैंने जेड तक रखा हुआ है। इसका number of characters कितने होते हैं, छब्बीस कैरेक्टर होते हैं दोस्तों, ठीक है। इसी तरह यहाँ पर मैंने टेक्स्ट और number दोनों मिला के रखा, उसमें भी ये function यूज़ होगा दोस्तों, ठीक है। इसको मैं निकालता हूँ, दोबारा से करके बताता हूँ। बहुत ही सिंपल है, LEN function सबसे सबसे ईजी function है दोस्तों excel में, ठीक है। ओपन ब्रैकेट करना है, सेलेक्ट करके एंटर करने से भी ये function वर्क होगा, या फिर आप इसको सेलेक्ट करके ब्रैकेट क्लोज करेंगे तब भी ये function यूज़ होगा दोस्तों, ठीक है। इसको कॉपी करेंगे नीचे तक, ठीक है, formula में पेस्ट करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कौन सा कैरेट कितना लेंथ का है दोस्तों, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। और भी ऐसे एडवांस function आपको इस चैनल पर सीखने को मिलेंगे। अभी के लिए बस इतना ही, चलिए अभी मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you दोस्तों।